Hey guys, welcome back to my channel creator Meenakshi. मैं मीनाक्षी और आज फिर मैं आपको kanha ji ki dress का एक न्यू डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी जो आप 25 DECEMBER पर अपने kanha ji को पहना सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये पोशाक मैं आपको बिना किसी हेल्प के, बिना किसी सुई धागे की हेल्प के, बिना किसी मशीन की हेल्प के बनाना सिखाऊंगी, जिसे कोई भी आसानी से बना सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने 4 नंबर के kanha ji की पोशाक बनाने के लिए ये 8 इंच डायमीटर का एक सर्कल पीस कट कर लिया है। अब आप ये कहेंगे कि 10 इंच का डायमीटर लेते थे तो ये 8 इंच का क्यों लिया है, तो इस चीज़ को जानने के लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो के बीच में ही आपको पता चल जाएगा कि मैंने ये पीस छोटा क्यों लिया है। अब हम इस पीस को अपने velvet के कपड़े पर पेस्ट कर लेंगे। मैंने ये रेड कलर का velvet पीस लिया है, इसके ऊपर इसको पेस्ट कर लेंगे। चलिए तो इतना काम कर लेते हैं। देखिए, ये मैंने पेस्ट कर लिया है, इस तरह से हमारा ये दिख रहा है। अब हम इसमें अपनी कमर का निशान लगा लेंगे, जितनी भी हमारी kanha ji की कमर है। इसमें मैं इस तरह से इसको फोल्ड करूंगी, एक बार और इस तरह से फोल्ड करूंगी और यहाँ पर आधे इंच से थोड़ा ज्यादा एक निशान लगाऊंगी, एक निशान इधर लगाऊंगी और यहाँ पर इसमें गोलाई की शेप कर दूंगी इस तरह से। इसको हम कट कर देंगे। देखिए, ये हमारी कमर कट हो गई है। अब हम इसको एक साइड से ओपन कर लेंगे, जिससे हमें पहनाने में प्रॉब्लम ना हो, इस तरह से। अब इसका इतना करने के बाद में हम अपना फर का कपड़ा लेंगे। ये देखिए, मैंने ये फर कपड़ा लिया है, मार्केट में इजीली मिल जाता है। अब इसमें से हम एक एक इंच की पट्टियां कट करेंगे। यहाँ पर निशान लगा लेंगे इस तरह से।
कट कर लेंगे।
ये देखिए, इस तरह से ये लंबी पट्टी कट कर लेंगे और ये जो हमने पीस तैयार किया है इसके ऊपर यहाँ पर इसे पेस्ट करेंगे। पूरे में इस तरह से गोलाई में पेस्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, ये जो पेस्ट करेंगे हम थोड़ा सा बाहर निकालते हुए करेंगे। इस तरह से इसको रखेंगे यहाँ पर, थोड़ा सा बिल्कुल ऊपर ना करके थोड़ा थोड़ा इसको ऊपर बाहर निकालते हुए इस तरह से इसको पेस्ट कर देंगे। नाप लीजिए, जितनी पट्टी आपको जरूरत है उतनी आप कट कर लीजिए। मुझे एक पट्टी की जरूरत और पड़ेगी तो मैं इसमें से एक पट्टी और कट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये पट्टियाँ कट कर ली हैं और इसे पेस्ट करने के लिए मैंने ये फेविग्लू लिया है। आप इसे हॉट ग्लू की हेल्प से भी चिपका सकते हैं, उससे जल्दी चिपक जाता है। अब हम यहाँ पर इसको इस तरह से चिपकाएंगे। अच्छे से लगा लीजिए इसको और थोड़ा थोड़ा बाहर निकालते हुए इसको ऐसे लगा दीजिए। इसको पूरे में लगाना है। चलिए तो हम लगाकर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से ये चिपका दिया है और ये बहुत सुंदर लग रहा है। इस तरह से बहुत इजी तरीके से मैंने ये कंप्लीट कर दिया है। अब हम इसकी बॉडी बनाएंगे। फ्रेंड्स, बॉडी बनाने के लिए मैंने ये स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई 1.25 इंच है और लंबाई 9 इंच है। बॉडी बनाना मैंने आपको काफी वीडियोस में बता रखा है, आप वहां जाके भी चेक कर सकते हैं और मैं फिर से एक बार बता रही हूँ आपको। देखिए, अब ये मैंने पट्टी ले ली है इस तरह से और इसको मैं इस तरह से डबल करके बीच में से कट कर लूंगी। ये कट कर लिया और इनको यहाँ से इस तरह से, क्योंकि हम ये बिना सिलाई मशीन के बना रहे हैं तो इसे भी हम आपस में इस तरह से यहाँ से पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद ये मैंने छोटी छोटी स्ट्रिप्स ली हैं, ये आधा इंच से भी कम है फर की, और मैं इसको यहाँ पर ऐसे लगाऊंगी क्योंकि हमें पूरा सेंटा लुक देना है अपने पोशाक को। इस तरह से लगा दूंगी। तो चलिए कर लेते हैं इतना काम। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये बॉडी तैयार की है। मैंने आपको बताया था सबसे पहले मैंने 1.25 इंच चौड़ी ये पट्टी ली थी velvet की और लंबाई इसकी थी 9 इंच, जिसे मैंने बीच में से हाफ कर लिया था। और उसके बाद में मैंने ये छोटे छोटे बारीक पट्टियां फर वाले कपड़े की ली थी जिसकी चौड़ाई लगभग आधा इंच थी, आधा इंच से भी कम ही होगी, और लंबाई मेरे ये बॉडी के स्ट्रिप के अकॉर्डिंग थी। इस तरह से मैंने इनको डबल आपस में जॉइंट करने के बाद पेस्ट कर लिया और फिर मैंने ये लगा दिया। फिर बांधने के लिए मैंने ये वाइट कलर का रिबन लगाया है। देखिए आप देख सकते हैं ये बहुत प्यारी लग रही है। अब हम आपको इसकी कैप बनाना सिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कैप बनाने के लिए मैंने इस तरह से एक ट्रायंगल पीस लिया है, जिसकी लंबाई चौड़ाई मैं बताती हूँ, जिसका लंबाई 3 इंच है। तो 3 इंच पे मैंने ये ट्रायंगल पीस कट कर लिया है। अब हम इस पर यहाँ पर ये फर लगाएंगे जिस तरह से उसमें लगाई है। उसके लिए भी मैं इसमें से लगभग आधा इंच की एक पट्टी कट कर लूंगी। आधा इंच से कम भी चल सकती है। इस तरह से मैंने ये पट्टी कट कर ली है। अब मैं इस पट्टी को यहाँ पर ऐसे करके लगाऊंगी इस तरह से। चलिए तो लगा लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से इसको लगा लिया है। अब हम इसको इस तरह से पकड़ेंगे और आपस में यहाँ से ऐसे जोड़ देंगे, इस तरह से यहाँ से। हॉट ग्लू से करेंगे तो जल्दी हो जाएगा, अदरवाइज इसी पेस्ट से करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा। इस तरह से ये कुछ इस तरह से लुक देगी। देखिए, चलिए तो इतना काम कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये कैप तैयार कर दिया है। मैंने आपको बताया था ट्रायंगल पीस लेना है, फिर उस ट्रायंगल पीस के नीचे की साइड हमने ये fur लगाई है, देखिए, और फिर इसको हमने पेस्ट कर दिया है। यहाँ पर मैंने ये कॉटन से थोड़ी सी छोटी बॉल बनाकर उसे चिपकाया है। ये बहुत क्यूट लग रही है। इस तरह से मैंने ये पोशाक आपको पूरी बनाना सिखाया है। तो फ्रेंड्स, ये पोशाक बनकर तैयार है। आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये पोशाक कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आगे भी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए keep creating and keep smiling.